स्वागत है स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है कि two wires of same material, Young's modulus Y, इसका भी वाई है, इसका भी वाई है, लेंथ भी बोला सेम ले लो भाई, इसका रेडियस बोला डबल है, इसका रेडियस आर है तो इसका रेडियस 2r है। इन दोनों को एंड टू एंड इस तरह से ज्वाइन कर दिया और एक ब्लॉक लटका दिया जिसका वेट डब्लू था। तो बोल रहा है elastic potential energy of the system बता दो। देखो देखो मान लो तुम्हारे पास एक स्प्रिंग है जो कि एक्स वन खिंचाया और इसका स्प्रिंग कांस्टेंट के वन है, तो इसका elastic potential energy क्या लिखोगे तुम, हाफ के एक्स स्क्वायर लिखोगे। सेम उसी तरह से अगर एक दूसरा स्प्रिंग है जिसका स्प्रिंग कांस्टेंट के टू है और खिंचाया कितना है एक्स टू, तो इसका तुम क्या लिखोगे, half K two X two square लिखोगे। तो अगर दोनों को एक साथ हम जोड़ दें तो दोनों का जितना एनर्जी है उसको टोटल को ऐड कर दोगे तो total energy of the system आ जाएगा। अरे बस समझ, total energy of the system आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? ठीक है, तो यही काम हम यहाँ क्यों नहीं कर सकते? हम इस रॉड को एक स्प्रिंग मान लेंगे और इस रॉड को भी एक स्प्रिंग मान लेंगे। जब दोनों रॉड को हम एक अलग अलग स्प्रिंग मान लेंगे तो ऊपर वाले का इलोंगेशन कैसे निकलेगा, कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे हम? तो y बराबर force by area upon delta L by L, जिसमें से डेल्टा L का वैल्यू क्या हो जाएगा, F L by Y A. ये मेरे को एक्स वन एक्स टू दे देगा इस फॉर्मूला से। डेल्टा L का मतलब इलोंगेशन, एक्स का मतलब इलोंगेशन। तो इस फॉर्मूला से हम एक्स वन एक्स टू निकाल लेंगे दोनों के लिए। और के का फॉर्मूला होता है F L Y A by L, Y A by L, ये फॉर्मूला होता है के का। तो के का फॉर्मूला तुम्हारा कैसे आया एक्चुअल में, जैसे F equal to K X लिखते हैं ना, तो इसी फॉर्मूला को तुम चेंज करो थोड़ा तो आएगा F equal to Y A by L into delta L. तो इसको के मान लेते हैं, इसको F मान लेते हैं, F equal to K X spring constant वाला तरीका होता है। तो दो फॉर्मूला यहाँ पे हम लगाने वाले हैं, एक ये वाला एक ये वाला। तो पहले वन के लिए करते हैं, तो delta L one equal to, ठीक है, देखो यहाँ पर जो तुम्हारा लोड है वो दोनों के लिए तो एक ही लोड है, दोनों को तो एक ही लोड खींच रहे हैं, दोनों को एक ही लोड डब्लू ही खींच रहा है यहाँ पे, समझ रहे हो। सीरीज कॉम्बिनेशन है यहाँ पे, सीरीज कॉम्बिनेशन है। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में हम तुमको पढ़ाए थे, जैसे मान लो कि एक स्प्रिंग ऐसे है, दूसरा स्प्रिंग ऐसे है, और इधर एक ब्लॉक लगा, इसको एफ फोर्स के साथ खींच रहे हैं, इसका के वन है, इसका के टू है, तो हो सकता है इसका इलोंगेशन अलग हो, इसका अलग हो, क्योंकि के वन के टू अलग अलग है, लेकिन जो फोर्स खींच रहा है वो सबको तो एक ही साथ खींचेगा ना एफ से, इसीलिए तुम लोड का जो वैल्यू है वो अलग अलग मत लिखना, दोनों के लिए सेम लिखना, ठीक है। तो लोड हो गया सेम डब्लू, एल का वैल्यू एल ले लो, वाई का वैल्यू वाई ले लो, और एरिया तुम्हारा ऊपर वाले का हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, तो इसका वैल्यू हो गया W L by four pi R square into Y.
ये आ गया। सेम उसी तरह से डेल्टा एल टू, डब्लू उसका भी वेट है जो खींच रहा है उसको, उसका भी लेंथ एल है, उसका भी वाई वाई है, लेकिन रेडियस अलग है तो पाई आर स्क्वायर लिखेंगे। ये delta L one L two आ गया। अब सेम उसी तरह से के वन के टू भी निकाल लो, तो के वन का वैल्यू कितना हो गया, के वन का value Y A by L, तो वाई एक का एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, मतलब कि पाई इंटू टू आर का स्क्वायर अपॉन एल। दूसरा के टू हो जाएगा Y into pi R square by L, यहाँ रख दो। तो U one equal to half K one का वैल्यू कितना हो गया, four pi R square into Y by L, और एक्स वन स्क्वायर कितना, मतलब इलोंगेशन का स्क्वायर कितना, W square L square four pi R square Y का होल स्क्वायर, फिर प्लस यू टू कितना है, ये टोटल निकाल रहे हैं हम, तो यू वन लिख दिया, यू टू क्या है हाफ के, के टू कितना है Y into pi R square, Y को फोर मत पढ़ लेना यार, तो Y into pi R square by L into X two square मतलब डेल्टा एल टू, तो W square L square by pi R square into Y का होल स्क्वायर, इतना आया। अब देखो कुछ टर्म्स यहाँ कैंसिल हो जाएगा तो आसान है, जैसे स्क्वायर है तो ये पूरा कट जाएगा, एक एक एल है तो यहाँ से एल कट जाएगा, एक एल यहाँ से एल कट जाएगा, ये पूरा स्क्वायर एक साथ यहाँ कट जाएगा, ठीक है, इतना कर लिया। उसके बाद आगे चलो तो यहाँ बचेगा half into W square L by four pi R square Y और half into W square L by pi R square Y. अब जो कॉमन है वो कॉमन निकाल लो, हाफ कॉमन है, डब्लू स्क्वायर कॉमन है, एल कॉमन है, pi R square Y common है, तो यहाँ बचेगा वन बाई फोर और वहाँ बचेगा वन, एल सी एम लोगे तो हो जाएगा फाइव बाई फोर और नीचे टू था पहले से तो five by eight W square L by pi R square Y. अब तुम खुद देखो कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे मैच हो रहा है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को बनाना था। आई होप तुम समझ पाओगे। Thank you so much for watching.